स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करेंगे आपकी Mahabharat की बुक का लेसन नंबर थर्टी टू, बारहवां दिन। कहते कि जब युद्ध का बारहवां दिन था तो आचार्य द्रोण ने कई बार युधिष्ठिर को जीवित पकड़ने की कोशिश की, परंतु वो इसमें कामयाब नहीं हुए। और अचानक युद्ध भूमि में शोर उठा कि भगदत्त के हाथी ने भीमसेन को मार दिया है। ये शोर सुनकर युधिष्ठिर ने अपने वीरों को भगदत्त पर हमला करने का आदेश दे दिया कि वो उन पर हमला कर दें। और कुछ समय पश्चात अर्जुन भी भगदत्त के सामने आ गया और कुछ ही देर में उसने भगदत्त को मार गिराया। भगदत्त को गिरता हुआ देखकर कौरवों की सेना तितर-बुतर हो गई, परंतु शकुनी के दो भाई थे, एक का नाम था वृषक और दूसरे का नाम था अचक। वो ये सब देखकर भी विचलित नहीं हुए और लगातार सेना के साथ लड़ते रहे। उन दोनों वीरों ने अर्जुन पर आगे और पीछे से बाणों की वर्षा करके उसे बहुत परेशान किया, खूब परेशान किया, परंतु कुछ ही देर में अर्जुन ने उन दोनों को मार गिराया। अपने भाइयों के मारे जाने पर शकुनी ने अर्जुन से युद्ध किया, परंतु उसे हार का मुंह देखना पड़ा और हार के वो पीछे हट गया। इसके बाद पांडव सेना द्रोणाचार्य की सेना पर टूट पड़ी और असंख्य वीरों ने वीरगति प्राप्त की। इस प्रकार बारहवें दिन का जो युद्ध होता है वो समाप्त हो जाता है। आगे नेक्स्ट लेसन है आपका अभिमन्यु। बारहवां दिन वाला लेसन कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट लेसन है आपका अभिमन्यु। कहते हैं कि जब युद्ध का तेरहवां दिन था तो द्रोणाचार्य ने चक्रव्यूह की रचना की और युधिष्ठिर पर धावा बोल दिया। युधिष्ठिर की ओर से अनेक महारथियों ने द्रोणाचार्य के आक्रमण को रोकने की कोशिश की, परंतु वो इसमें सफल नहीं हुए, नाकामयाब हो गए। ये देखकर युधिष्ठिर बहुत चिंतित हो गए तथा उन्होंने अर्जुन पुत्र अभिमन्यु से चक्रव्यूह का भेदन करने को कहा, मतलब कि चक्रव्यूह को भेद करने, भेदने के लिए कहा। अभिमन्यु ने कहा कि वह चक्रव्यूह में प्रवेश करना तो जानता है, परंतु व्यूह से बाहर निकलना उसे नहीं आता। जब उसने ऐसा कहा कि मैं चक्रव्यूह के अंदर तो जा सकता हूँ, परंतु उससे बाहर नहीं आ सकता, तो इस पर भीम और बाकी पांडवों ने उसे विश्वास दिलाया कि तुम एक बार चक्रव्यूह में प्रवेश कर लो, वे सब बाहर, वे सब मिलकर उसे बाद में बाहर निकाल लेंगे या फिर कोई ना कोई मार्ग ढूंढकर उसे बचा लेंगे। तो सबकी बातें मानकर अभिमन्यु ने अपना रथ चक्रव्यूह की ओर मोड़ दिया। बाकी पांडव और अन्य महारथी भी अभिमन्यु के पीछे चल पड़े और देखते ही देखते अभिमन्यु ने चक्रव्यूह में प्रवेश कर लिया। उसके व्यूह में प्रवेश करने के बाद सिंध देश का पराक्रमी राजा था जयद्रथ।
जो कि धृतराष्ट्र का दामाद था, वो प्रवेश द्वार पर अपना रथ लेकर आ गया और उसने सभी पांडवों को और बड़े बड़े जो महारथी थे उनको व्यूह में अंदर नहीं आने दिया। उधर अभिमन्यु व्यूह के अंदर अकेला ही सब कुछ तहस नहस करता रहा और अपने पथ पर आगे बढ़ता रहा। जो भी उसके सामने आया उसने उसे मार गिराया। उसने दुर्योधन के पुत्र लक्ष्मण को भी मार डाला और अपने पुत्र की मृत्यु से आहत होकर दुर्योधन ने सभी महारथियों से कहा कि एक ही क्षण में अभिमन्यु को मार डालो। बहुत गुस्से में था वो। तब कौरव सेना के छह छह महारथियों ने अभिमन्यु को घेर लिया और एक एक करके उसके सारे अस्त्र शस्त्र और रथ को नष्ट कर डाला। उधर से पांडव अभिमन्यु की सहायता करने के लिए अंदर नहीं आ पा रहे थे क्योंकि द्वार पर जयद्रथ खड़ा था, इसलिए अभिमन्यु को अकेले ही युद्ध अंदर लड़ना पड़ा। तब अभिमन्यु अपने रथ का टूटा हुआ पहिया लेकर युद्ध करने लगा। इतने में दुशासन का पुत्र दुशासन का पुत्र गदा लेकर अभिमन्यु पर झपट पड़ा। इस पर अभिमन्यु ने भी पहिया फेंक कर गदा उठा ली। दोनों में युद्ध होने लगा, घोर युद्ध हुआ। दोनों ही आहत होकर गिर पड़े। दुशासन के पुत्र ने उठकर अभिमन्यु पर प्रहार किया और उसे घायल कर दिया और घायल अभिमन्यु वीर गति को प्राप्त हो गया। और शिविर में लौटते ही जब अर्जुन को ये समाचार मिला कि अभिमन्यु वीर गति को प्राप्त हो गया है और किसके कारण हुआ है, जैसे कि उसे पता चला कि जयद्रथ ने पांडवों को अंदर नहीं आने दिया, तो वो अभिमन्यु की मृत्यु का कारण जयद्रथ को ही मानता था। तो अर्जुन ने उसी समय प्रतिज्ञा ली कि कल सूर्य अस्त होने से पहले वो जयद्रथ का वध कर देगा। जब जयद्रथ को अर्जुन की इस प्रतिज्ञा का पता लगता है तो वो बहुत डर जाता है, भयभीत हो जाता है और वो चाहता है कि अपने देश लौट जाए। परंतु दुर्योधन ने उसकी सुरक्षा का उसे आश्वासन दिया कि मैं तुम्हारी रक्षा करूँगा और तुम यहीं पर रुक जाओ। अगले दिन द्रोणाचार्य ने उसे युद्ध स्थल से, मतलब कि जहाँ पर युद्ध का स्थान था, उससे बारह मील की दूरी पर उसे छुपा दिया जयद्रथ को, और उसकी सुरक्षा में कर्ण और बड़े बड़े महारथी नियुक्त कर दी कि कोई उसे नुकसान ना पहुँचा पाए। परंतु अर्जुन एक के बाद एक वीरों का काम तमाम करते हुए उस जगह जा पहुँचा जहाँ पर जयद्रथ अपनी सेना से घिरा हुआ खड़ा था। अर्जुन को आया देखकर उसकी सुरक्षा में नियुक्त महारथी भी चिंतित हो गए। हमारा ये लेसन बेटा कंप्लीट हो चुका है। मैं इसके क्वेश्चन आंसर की पिक सेंड कर रही हूँ। आपने फेयर नोटबुक पे इसके क्वेश्चन आंसर लर्न भी करने हैं और राइट भी करने हैं बच्चों। Thank you.